तो फ्रेंड्स पिछले वीडियो के अंदर हमने देखा था कि हम टेबल कैसे क्रिएट कर सकते हैं using MySQLi means query की सहायता से हम टेबल कैसे क्रिएट करेंगे। वैसे हमने पिछले वीडियो में तो देख ही लिया है PHP माई एडमिन के अंदर डायरेक्ट हम कैसे टेबल क्रिएट कर सकते हैं यूजिंग वेब इंटरफेस की सहायता से, राइट। तो लेकिन हमने यहाँ पर टेबल क्रिएट को देख लिया है क्वेरी की भी सहायता से। अब हम क्या करते हैं, टेबल क्रिएट हो गया तो उस टेबल के अंदर डेटा को कैसे इंसर्ट करना है उसको देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो किसी भी टेबल के अंदर अगर हमें डेटा इंसर्ट करना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, केवल इस क्वेरी को हमें बदल देना है और कुछ नहीं। तो इंसर्ट वाली क्वेरी को भी हम एज it is वहीं से लाएंगे और इस क्वेरी के जगह पर रख देंगे, बाकी हमारा काम सेम ही है, कुछ भी चेंज नहीं करना है, राइट। तो हम आते हैं यहाँ पर, इसके अंदर चेक करते हैं इंसर्ट, ठीक है। जो हमारा स्टूडेंट नाम का टेबल था इसके अंदर हम क्या करते हैं इंसर्ट, यहाँ पे टीचर नाम के टेबल में ही कर लेंगे इंसर्ट, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अपने वन टू थ्री वाले के अंदर आते हैं, टीचर नाम के टेबल को हम कर देते हैं इंसर्ट, टीचर में इंसर्ट करेंगे और यहाँ पर हमें लेंथ देना है नहीं, टीचर का नाम डाल देते हैं, टीचर का ईमेल डाल देते हैं, टीचर का मोबाइल नंबर डाल देते हैं और हम कर देते हैं गो। जैसे हम गो करेंगे, इनवैलिड, ज़्यादा हमने दे दिया है क्या कैरेक्टर का, अभी गो करो, चलो हो गया। और हमें यहाँ पर ये भी दे रहा है क्वेरी, तो जैसे यहाँ पर हमें क्वेरी मिली इसी क्वेरी को कॉपी पेस्ट कर लो, या तो कंसोल वाली क्वेरी को उठा कर कॉपी पेस्ट कर लो, यहाँ पर कंसोल वाला भी दे ही रहा है हमें, ठीक है। तो हम इसी को कर लेते हैं insert into teacher, control C, query मिल गई है हमें, कंट्रोल सी। एग्जीक्यूट नहीं करेंगे इस क्वेरी को हम, क्योंकि इस क्वेरी को एग्जीक्यूट करेंगे हम वहाँ से, इसका काम हमारा ख़त्म हो गया है। अब हम आ जाते हैं अपने क्वेरी के अंदर, जो हमने टेबल क्रिएट करने की क्वेरी लिखी थी उस क्वेरी को टोटली हटा करके हम यहाँ पर इंसर्ट वाली क्वेरी डाल देंगे। नहीं तो इसके लिए हम एक अलग से ही बना दे फाइल, चलेगा आप लोग को फाइल देना है ना, तो हम क्या करते हैं अलग से बना देते हैं, ठीक है। नहीं तो फिलहाल इसको करके दिखाई देते हैं। तो चलो एक न्यू फाइल बना लेते हैं इंसर्ट टेबल के नाम से, insert data dot P H P, ठीक है। इसके अंदर हम डाल देते हैं, इसको हटा देते हैं, सेट करके हम आते हैं, टाइम ना लगे जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने कनेक्शन कर दिया है और एच वन के अंदर दे दिया how to insert data in my table using MySQLi. तो क्वेरी के अंदर हमने क्या करते हैं, कॉपी जो हमने किया है उसको कर लेते हैं पेस्ट, कंट्रोल सी यहाँ से, और हमारी जो क्वेरी होगी इंसर्ट की उसको हम कर देंगे यहाँ पर कंट्रोल बी, और ये हो गया हमारा यहाँ पर बंद, ठीक है।
हम क्या करेंगे, इसको हम एग्जीक्यूट करने के लिए डॉलर variable बनाएंगे, उसके अंदर mysqli query function की सहायता से कनेक्शन और एसक्यूएल अपनी क्वेरी को दे करके एग्जीक्यूट करेंगे। अगर एग्जीक्यूट हो जाता है, ट्रू रिटर्न करता है रिजल्ट, तो हम बोल देंगे डेटा इंसर्टेड, नहीं तो बोल देंगे डेटा नॉट इंसर्टेड, ठीक है। टीचर नाम के टेबल के अंदर हमें इंसर्शन करना है, राइट। ओके, तो यहाँ पर तो हमने डायरेक्ट वैल्यू को डाल दिया है, ये देखो कि वहाँ पर तो नल आएगा। पहले तो हमको यहाँ पर आईडी देने की ज़रूरत है नहीं, ये आपको एडिट करना होगा अगर आप क्वेरी वहाँ से लेकर के आ रहे हो। यहाँ पर नल देने की ज़रूरत नहीं है, बस कंट्रोल एस कर देंगे। तो नेम के अंदर आनंद जाएगा, ईमेल के अंदर ये जाएगा और उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर के अंदर ये जाएगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं इंसर्ट करके कि टीचर टेबल के अंदर इंसर्ट हो रहा है कि नहीं। उसके पहले हमें यहाँ पर अपने डेटाबेस को दे देना होगा, ठीक है, और कॉमा करके यहाँ पर भी हमें डीबी को दे देना होगा। कंट्रोल एस कर देते हैं, ठीक है। देखते हैं हम डॉक्यूमेंट के अंदर इसको करते हैं रिफ्रेश और insert data in PHP के अंदर करते हैं क्लिक, तो कनेक्शन सक्सेसफुली और डेटा इंसर्टेड देखो हमें मिल रहा है, डेटा इंसर्ट भी कर दिया इसने। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर देखते हैं डेटा इंसर्ट हो गया है क्या भाई। ये देखो आनंद और आनंद दो बार डेटा इंसर्ट हो गया है, एक बार हम डिलीट कर देते हैं। ओ नो, फर्स्ट को नहीं करना था यार, कोई बात नहीं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको समझ में आया है कि हमें किसी भी टेबल के अंदर डेटा कैसे इंसर्ट करना है। बट यहाँ पर क्या है ना, हम डेटा तो फिजिकली यहाँ पर दे दे रहे हैं। अगर मेरे को डेटा यूजर से लेना है और वहीं से डेटाबेस के अंदर इंसर्ट करना है जब वह सबमिट बटन पर क्लिक करे तब, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर अपने php के अंदर, सॉरी HTML के अंदर एक फॉर्म बना लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक दे देंगे फॉर्म बनाएंगे। फॉर्म के हम कैसे बनाएंगे, सबसे पहले तो हम यहाँ पर लिखेंगे form tag को, F O R M form, और फॉर्म का मेथड डाल देंगे हम post, method is equal to हम डाल देंगे पोस्ट, और इसके बाद हम क्या कर देंगे, यहाँ पर फॉर्म को क्लोज कर देंगे। इनपुट टाइप में सबसे पहले नेम डाल देंगे, ईमेल नंबर और सबमिट डाल देंगे, ठीक है। दो चीज़ें हम लेंगे इससे और सबमिट बटन को कर देंगे ऑफ। तो ऐसा फॉर्म हमें बना लेना है, ये फॉर्म हमें बनाना है यूजर से डेटा को लेने के लिए। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी यूजर डेटा देगा उसको हम क्या हाँ अपने डेटाबेस के अंदर इंसर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये फॉर्म बना करके हम उससे डेटा को लेंगे पहला बार।
चलो अब हम क्या करेंगे, डेटाबेस जैसे वो एंटर करेगा तो हम पोस्ट रिक्वेस्ट मार करके जो भी वो डेटा एंटर करता है, सबमिट पर क्लिक करने के बाद जो भी वो डेटा इनपुट टाइप में डाला रहेगा उसको हम यहाँ पर ले लेंगे डेटाबेस इंसर्ट वाली क्वेरी चलाने से पहले, ठीक है। तो हम यहाँ पर आएंगे और हम यहाँ पर variable बनाएंगे डेटाबेस को फैच करने के लिए। यहाँ से डेटा को फैच करने के लिए जब भी हम एक एक क्वेरी लिखेंगे कि अगर तुमने सबमिट पर क्लिक किया है, ठीक है, हमने यहाँ पर सबमिट का नाम दे दिया है, आप बिल्कुल इसी प्रकार से देना है। इनपुट टाइप टेक्स्ट, नेम उसका नेम, प्लेस होल्डर नहीं देंगे तो चलेगा, सेम ऐसे email और नंबर, मोबाइल नंबर, पासवर्ड। उसके बाद हमें क्या करना है, जब भी आप सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो हम नेम नाम का variable बनाएंगे, उसके अंदर डॉलर पोस्ट हमारा ग्लोबल variable है, उसकी सहायता से हम कह देंगे कि डॉलर पोस्ट तुम्हारे अंदर जो नेम है उसके अंदर जो भी वैल्यू वो हमें नेम वाले variable के अंदर दे दो। फिर डॉलर पोस्ट के अंदर जो email email डालेगा यहाँ से बंदा, इस फील्ड के अंदर जो भी email होगा वो हमें email वाले variable के अंदर दे देगा, जो मोबाइल नंबर में डाला होगा वो मोबाइल नंबर के अंदर मिल जाएगा। उसके बाद हम इंसर्ट की क्वेरी चला देंगे जो कि हमने चलाई है, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको कर देते हैं डिलीट, ठीक है, कंट्रोल एंड एस। तो अब डेटाबेस अगर इंसर्ट होगा तो किसकी सहायता से, हमारे फॉर्म की सहायता से। यहाँ पर हम फॉर्म में जो भी फिल करेंगे उसके हिसाब से हमारा डेटाबेस इंसर्ट होगा डेटा, राइट। तो बाकी प्रोसेस फ्रेंड्स यहाँ पर हमने पहले ऐसा ही किया है, एसक्यूएल नाम से variable बनाया, उसके अंदर इंसर्ट की क्वेरी चलाई जो कि हमने पिछले वीडियो में अभी अभी भी देखा था कैसे करना है। केवल हम यहाँ पर जहाँ पर फिजिकली यहाँ पर डाल रहे थे आनंद, उसका email पर्टिकुलर डाल रहे थे, मोबाइल नंबर पर्टिकुलर डाल रहे थे, वैल्यू की जगह पर वहाँ पर पर्टिकुलर न डाल करके हम इस variable को यूज करेंगे, क्योंकि जो भी डेटा यहाँ पर यूजर डालेगा उसको हम फैच कहाँ पर कर रहे हैं, इस variable के अंदर। तो यहाँ पर वैल्यूज के अंदर हम इसको पास कर देंगे अपने variable को कि नेम, email और मोबाइल नंबर। उसके बाद हम अपने सेम प्रोसेस जो पहले हम करते आ रहे हैं mysqli query को रन करेंगे, और इसके बाद अगर रिजल्ट ट्रू होता है तो डेटा इंसर्टेड, नहीं तो डेटा नॉट इंसर्टेड। तो अब हम देखते हैं पहले हमारे फॉर्म के अंदर हम डेटा फिल करके, ठीक है। तो आ जाते हैं यहाँ पर, हम इसको करते हैं रिफ्रेश, तो हमें मिल गया यहाँ पर इंटर द नेम, तो हमने डाल दिया नेम वासु, email हमने डाल दिया b at the rate gmail dot com, mobile number में हम डाल देते हैं, चलो कुछ भी हम डाल देते हैं यहाँ पर थोड़ा बहुत डिजिट। और देखो कनेक्शन तो हमारा सक्सेसफुल है क्योंकि हमने कनेक्शन सक्सेसफुल का मैसेज दिया हुआ है। अब जैसे हम सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे वैसे ही यहाँ पर ये वाला कोड यहाँ पर चलेगा। देखो जैसे हम सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इज सेट एक ऐसा function है जो कि यही बताता है कि आपने सबमिट के ऊपर क्लिक किया कि नहीं।
तो इज़ सेट अगर आपने सबमिट के ऊपर क्लिक किया है, डॉलर पोस्ट हमारा ग्लोबल variable है जो कि सभी हमारे इनपुट फील्ड का यहाँ पे, क्योंकि हमने इसका पोस्ट दिया हुआ है मेथड, तो जो भी यहाँ पर एक्टिविटी होगी वो सबको ट्रेस करेगा और अपने अंदर स्टोर करेगा डॉलर पोस्ट वाला variable. ठीक है, तो जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करोगे तो function का काम है ट्रू रिटर्न करेगा। जब भी ट्रू होगा तो इफ के अंदर अगर ट्रू होता है तो हम तुरंत इन तीनों variable को बनाएंगे। इस तीनों variable के अंदर जो भी डेटा हमने यहाँ पर फिल किया है, Vasu at the rate gmail dot com email और मोबाइल नंबर, वो सारे नेम, email और मोबाइल नंबर की सहायता से इस variable के अंदर स्टोर हो जाएंगे डॉलर पोस्ट रिक्वेस्ट मारने के हिसाब से। जब हम पोस्ट रिक्वेस्ट जैसे मारेंगे इन सारे variable के अंदर वैल्यू आ जाएगी। कौन सी वैल्यू आएगी? ये वैल्यू जो कि हम यहाँ पर डाल रहे हैं। तो हम जैसे सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे हमारा ये वाला प्रोसेस चलेगा। कौन सा? एज सेट से लेकर के यहाँ तक। जब यहाँ तक चल जाएगा तो फिर इंसर्ट वाली क्वेरी चलेगी। तो हम देखिए सबमिट के ऊपर क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पर बोल रहा है कि कनेक्शन सक्सेसफुल हो तो आ रहा है उसकी वजह से, और यहाँ पर बोल रहा है डेटा इंसर्टेड। ठीक है, ये देखिए डेटा इंसर्टेड। अब हम आकर के देख लेते हैं यहाँ पर हमारा डेटा इंसर्ट हुआ क्या। तो ये देखो यहाँ पे थर्ड नंबर पे हमारा डेटा इंसर्ट हो गया है Vasu V at the rate gmail dot com और जो भी हमारा मोबाइल नंबर था। वापिस अगर मुझे दूसरा कोई डालना है तो यहाँ पर चलो हम रिंकू डाल देते हैं, नेम, email डाल देते हैं उसका R at the rate gmail dot com, mobile number anything कुछ ऐसे ही टाइप कर देते हैं और सबमिट पे हम क्लिक करते हैं तो फिर से हमारा डेटा इंसर्टेड आ रहा है। हम रिफ्रेश करके देखते हैं कि हमारे टेबल के अंदर डेटा इंसर्ट हुआ। तो ये देखो Rinku R at the rate gmail dot com और हमारा टेबल इंसर्ट हो गया। तो हमने दो प्रकार से इंसर्शन देखा। पहले तो बिना फॉर्म का यूज किए हुए, बिना यूजर से हम डायरेक्ट क्वेरी डाल रहे थे क्या वैल्यू हमें इंसर्ट करना है। लेकिन अब जो यूजर डालेगा यहाँ से इनपुट मैसेज में से, उसको हम यहाँ पर इंसर्ट कर देंगे इस कोड के हिसाब से। ये कोड यहाँ रखना, मैंने समझा भी दिया ये कोड कैसे चल रहा है। जब भी हमारा क्वेरी एग्जीक्यूट होगा आप सबमिट पे क्लिक करोगे, सबमिट पे क्लिक किए हो, चलो सबमिट के ऊपर क्लिक किए तो हम इन सारे variable के अंदर वैल्यू को ले लेंगे और क्वेरी चला करके क्वेरी एग्जीक्यूट कर देंगे। क्वेरी अगर एग्जीक्यूट हुआ तो डेटा इंसर्टेड, क्वेरी एग्जीक्यूट नहीं होता है, कोई मिस्टेक होती है तो डेटा नॉट इंसर्टेड और एरर दे देंगे हम, राइट। दैट्स इट, इतना ही था। हम करेंगे यहाँ पर अपडेट वाली क्वेरी, ठीक है। चलो हम इसको करते हैं बंद, नेक्स्ट वीडियो में अपडेट की क्वेरी करेंगे।